हेलो वीवर्स गोड मॉर्डिंग आज इस वीडियो में हम जानेंगे मुनो सिट्स का लेवल बढ़ना अगर आपने सी बीसी रिपोर्ट्स कराया है या आपके डॉक्टर ने सी बीसी रिपोर्ट्स कराया है ऐसी कंडिशन में अगर मुनो सिट्स का लेवल बढ़ता है तो कौ में इस दोट नेवल बढ़ता है अब हम थोड़ा सा यह समझ लेते हैं कि इतेरा के वाइट बिलड सेल्स एक एक ग्जामपल शेयर法 देजें माल लीजी एक पिताके पांच बच्छे हैं उसके पांच छोटे-छोटे बच्चे हैं अब पांच बच्चे हैं उनमें से एक बड़ा होगा फिर एक उस्से चोटा होगा फिर एक उस्से चोटा होगा यानि कि वह डिफ्रेंशियेट करते हैं दूसरा पांचों में कुछ ने कुछ यूणिक होगा यानि उनकी कुछ अलग अलग खासियत होगी पांचों की तो इसी तरीकी सी हमारी White Blood Cells है हमारी White Blood Cells को अलग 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 पांच component में उसको डिवाइट कर दिया गए सबसे तो पहला कौन सा था लिंफोसेट्स, मोनोसेट्स, ईयोसोनोफिल्स, वैसोफिल्स और न्यूट्रोफिल्स पांच हो गए, एक, दो, तीन, चार, पांच अब हम बात कर लेते हैं मोनोसेट्स के बारे में, मोनोसेट्स एक प्रकार का मar privilege है यह कब बढ़ता है मर्चर में जब कोई बैक्टीरियल इंफेक्शन होता है इस्पेशली में मार्क कर रहा हूं आप ठ्यायर लगना है इसमात कर शरीर में कोई प्रकारील इंफेक्शन अगर घोता है तो तो मोस्टी अमारा मोनोसिल्स भी बढ़ता है मैं पीछे भी discuss कर चुका हूँ इसके अलावा viral infection में भी बढ़ता है अब आप कहेंगे कि सर बैक्टीरियल infection कौन सा कौन सा तो बैक्टीरियल infection में समझ लेज़े जैसे ट्योगा कलोसेस ट्योगा कलोसेस में बढ़ता है इसके अलावा सब acute bacterial endokinitis यानि कि जो आपके heart की अंदर की लेया है उसमें सूजनाना ठीक है इसके अलावा होता है syphilis syphilis आप सभी इससे मेरे सबसे परचित होंगे कि सिफिलिस क्या होता है मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है viral infection इसके अलावा होता है viral infection में भी यह बढ़ता है ठीक है इसके अलावा protozoal infection प्रोटोजोल infection जैस typhus हुआ काला-जार हुआ काला-जार में आइधिंग मैंने अभी जिन्नी वीडियो बनाई है उसमें से कोई एक आधी वीडियो जिसमें मैंने बताए होगा कि काला-जार में कोई sales बढ़ती है लेकिन हैं आप बात कर रहे है मुनुसिट की specially मुनुसिट पर बढ़ रहा है आप काला आजार क्या होता है काला आजार यानि की सेंड फ्लाय जो सेंड फ्लाय वाइट्स होती है जो मदुमक्किया होती है जो घर में जो मक्किया होती है उन्हें की द्वारा फिलता है ठीक है अपने बात करें ग्लेंडॉलर फीवर के बारे में ग्लेंडॉलर फीवर यानि कि आपके शरीद में एक ऐसा वाइरस पहुँच चुका है जो आपके ग्लेंड को आपके लिम्फेटिक सिस्टेम को लिम्फनोड को ज्यादा प्रभावित कर रहा है इस वाइरस का नाम होता है EBV यानि कि एपिस्टीन वाव वाइरस यह तरह का वाइरस इंफेक्शन है जो सरीर में अगर पहुँच गया तो आपके ग्लेंडूलर सिस्टम को थोड़ा सा अफेक्ट करता है इसलिए हम इसे ग्लेंडूलर फीवर के नाम से जानते हैं तो यह कु कैंसर की कंडिशन में यान की ऑवरी की कैंशर अगर क्योंस को होती है तो ऐसे कंडिशन में भी यह बढ़ जाता है इसके हैं इन्फ्लमेट्री वाएरस इंपर्ब्स कोलाब다면 कर लेते हैंolerी से Matthा Onun में बढ़ता है ट्योव क्लोसेश हुआ सेफिलिस हुआ मलीरिया हुआ काला अजार हुआ ग्लेंड डूलर फीवर हुआ इसके अलावा सब एक्यूट वैक्टेरियल एंडोकाइडाइटिस हुआ वायल इंफेक्शन हुआ प्रोटोजोवाल रिकेट्स यानिकी मलीरिया और काला आजार हुआ इसके अलावा लुकेमिया मोनोसाइटिक लुकेमिया यानिके ब्लड कैंचर में बढ़ जाता है कभी-कभी इस्पेशली मोनोसाइटिक लुकेमिया मैलेगनेंसी जैसे ओवरी इस्टेमक और वेस्ट की कैंसर किसी को होती है ऐसी कंडिशन में भी बढ सब्सक्राइब करना हमारे इसी तरह की वीडियो देखने के लिए और अगर अभी तक दोस्तों साथ शेयर नहीं कि तो प्लीज शेयर किजिए मैं अचा करता हूं कि वीडियो से आपने बहुत कुछ शेका होगा और यह वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्फ फोलोगा बह अगर मोनोसिट्स का लेवल कम होता है तो इसे कहते हैं मोनोसाइटोपीनिया ठीक है I hope सारे टॉपिक्स इस CBC related से आपके confusion और topics clear होते जा रहे होंगे मैं फिर मिलूँगा इसी तरह कि इसे ने topic में तब तक के लिए इजाज़त दीजिए Thank you for watching